Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के संग लौकी के कोफ्ते और उसकी ग्रेवी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। बीच बीच में कुछ टिप्स भी बताती जाऊंगी जिस जिसे कि अगर आप फॉलो करोगे तो आपके कोफ्ते बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे और ग्रेवी तो लाजवाब बनेगा। ये आप देख सकते हो कितना बढ़िया दिख रहा है। तो दोस्तों वीडियो के संग बने रहिएगा क्योंकि मैं बीच बीच में बहुत सारी चीज़ें बताने वाली हूँ जो कि आपके कोफ्ते के लिए और उसकी ग्रेवी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टेप है। तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, पूरा वीडियो देखिएगा। यकीन है कि आप लोगों को ये ग्रेवी, ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। इसको आप रोटी के संग, चावल, नान, पूड़ी किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। कोफ्ते आप एज ए स्नैक चाय के संग भी सर्व कर सकते हैं, बहुत यमी होता है ये। ऐसी ही अगर मेरी वीडियोस आप और देखना चाहते हो और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए और ऑल का नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए, जिससे ऐसे ही मज़ेदार वीडियोस मेरी जो मैं आगे डालूंगी वो आप तक पहुंच जाएगी और उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो अपने सुपर डिलीशियस लौकी के कोफ्ते और उसकी ग्रेवी को बनाना।
लौकी के कोफ्ते के लिए एक लौकी को यहाँ पे मैंने कद्दूकस किया है। ये देखिए, कद्दूकस जो है ये छोटे वाले साइड से कीजिए जो सबसे पतला होता है, बड़े साइज से नहीं कीजिएगा कद्दूकस, एकदम जो बारीक वाला होता है ना वह उसी से हम इसको कद्दूकस करेंगे। देखिए थोड़ा सा इसमें नमक लगाइए और इस तरह से टेक दे करके, ये देखिए मैंने टेक दिया है, इस तरह से टेक दे करके रख देंगे। पाँच मिनट के लिए आप इसको रख दीजिए। फिर देखिए कैसे इसका सारा पानी निकल जाता है, काफ़ी हद तक पानी निकल जाता है। हल्का सा नमक लगा करके मिक्स करके इसको इस तरह से रख दीजिए। अब हाथों से इसको ये देखिए इस तरह से अच्छे से निचोड़ लेंगे, सारा पानी निचोड़ लेंगे। ये देखिए बिल्कुल भी पानी ना रहे, वो ध्यान दीजिएगा। और ऐसे ही सारी जो लौकी कद्दूकस करके रखी है इसके पानी को निचोड़ के निकाल लेंगे।
अच्छे से देखिए सारी लौकी को मैंने निचोड़ लिया है, पानी बिल्कुल भी ना रहे, ध्यान दीजिएगा, बहुत ही अच्छे से निचोड़िएगा।
ये देखिए कितना सारा पानी निकला है। अब इस पानी को हम फेंकेंगे नहीं, इसका यूज़ करेंगे ग्रेवी में। ये देख सकते हो आप, बहुत सारा पानी निकलता है और लौकी अच्छे से, ये देखिए सारा पानी इसका निचोड़ गया है। अब बाकी चीज़ें इसमें ऐड कर लेते हैं।
करेंगे एक प्याज, छोटे प्याज को मैंने इस तरह से चॉपर पे चॉप किया है बारीक बारीक, इसको डाल देंगे। दो हरी मिर्च को बारीक बारीक कट किया है वो डालेंगे।
अदरक लहसुन का पेस्ट आधा चम्मच, आधा चम्मच टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। लौकी में पहले भी थोड़ा सा नमक डाल के रखा था तो इसलिए नमक बहुत ज़्यादा मत डालिएगा। एक चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, बहुत थोड़ा सा डालेंगे काला नमक। काला नमक भी डाल रहे हैं और पहले भी इसमें लौकी में नमक लगा के रखा था और फिर से थोड़ा सा नमक डाला है, तो नमक बहुत ही ध्यान से डालिएगा उसी हिसाब से। अब इन सबको पहले मिक्स कर लेंगे इस तरह से। पहले ड्राई मिक्स करेंगे, पानी बिल्कुल नहीं ऐड करेंगे इसमें। अब ये देखिए मैंने लिया है बेसन दो चम्मच। पहले एक चम्मच डालेंगे, थोड़ा थोड़ा बेसन डालेंगे, बेसन एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा बेसन डालेंगे और मिक्स करते जाएंगे। देखिए मैंने थोड़ा सा एक चम्मच डाला है। अब इसको मिक्स कर लेंगे पहले। ये देखिए ये देखिए मैंने मिक्स कर लिया है। अब उतना ही बेसन डालेंगे जितनी की हमें ज़रूरत है। फिर से एक चम्मच डालेंगे जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। अब फिर से इनको मिक्स कर लेंगे। सिर्फ इतना हमें बेसन डालना है कि ये बाइंडिंग हो सके अच्छे से, बस। ये देखिए मैंने इसको मिक्स कर दिया है। फिर से हाथों से ही मिक्स करेंगे। अभी थोड़ा सा बेसन और डालेंगे, डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। सिर्फ उतना ही बेसन हमें डालना है, ध्यान रखिएगा, जितना कि हमें बाइंडिंग हो जाए बस। अब फिर से इसको मिक्स कर देंगे। ये देखिए अब छोटे से एक पीस को लेंगे और इसको इस तरह से करेंगे। ये देखिए ये ऐसे गोल बन जा रहा है। तो अब इसमें बेसन ऐड नहीं करेंगे। लौकी जो है वो पानी छोड़ता है क्योंकि इसमें नमक डाला है। तो अब तुरंत इसे पहले हम फ्राई कर लेंगे। दो चीज़ों का ध्यान रखिएगा, एक तो बेसन बहुत ज़्यादा हमें इसमें नहीं डालना है और दूसरा नमक का बहुत ही ध्यान से डालिएगा, क्योंकि काला नमक भी डाल रहे हैं, सादा नमक भी डाल रहे हैं और लौकी को पानी निकालने के समय भी उसके थोड़ा सा नमक डाल के रखा था, तो उसी हिसाब से आप नमक डालिएगा। अब अगर आप चाहो, अगर आपकी बाइंडिंग नहीं बन रही तो आप थोड़ा सा और बेसन ऐड कर दो, वैसे ज़रूरत नहीं है। अब देखिए अब इसको मिक्स करेंगे और बस रेडी है। अब इसको फ्राई कर लेंगे लेंगे और इस तरह से करके देख लेंगे। ये देखिए ये गोल बन रहा है।
तो बस अब इसको चल के फ्राई कर लेते हैं। ज़्यादा बेसन डालने से ये बहुत क्रंची नहीं बनेगा और लौकी का टेस्ट कम और बेसन का टेस्ट ज़्यादा आने लगेगा, इसलिए हमें बहुत ज़्यादा बेसन नहीं डालना है। बेसन सिर्फ इतना डालना है कि ये बाइंड कर सके, चम्मच जो भी आपको जैसा पसंद हो। अब चलिए पहले इनको फ्राई कर लेते हैं। कोफ्ते फ्राई करने के लिए ये देखिए तेल लिया है मैंने कढ़ाई में, रिफाइंड ऑयल लिया है। बहुत ज़्यादा मैं इसको डीप फ्राई नहीं करने वाली हूँ कोफ्तों को, थोड़े से तेल में ही इसको मैं उलट पलट के फ्राई कर लूँगी। छोटे छोटे बॉल्स बनाएंगे कोफ्ते के लिए और मीडियम फ्लेम पर इसको फ्राई करेंगे। आप चाहो तो बड़े भी बना सकते हो, लेकिन बहुत बड़े नहीं बनाइएगा क्योंकि इनको ये अंदर से भी पकने चाहिए अच्छे से। और बहुत हाई फ्लेम पर इनको नहीं पकाइएगा, वरना ये ऊपर से रेड हो जाएंगे और अंदर कच्चे रह जाएंगे। ये देखिए सारे कोफ्तों को मैंने डाल दिया है तेल में और मीडियम फ्लेम पर इनको फ्राई कर लेंगे। आप उस चीज़ों का ध्यान रखोगे तो आपके कोफ्ते बहुत ही करारे, बहुत अच्छे बनेंगे। ये देखिए कोफ्ते रेडी हैं, आप देख सकते हो कलर कितना सुंदर आया है। बस अब इसको प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए कितना सुनहरा कलर आया है, अच्छे से ब्राउन हो चुके हैं ये। ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है। तो चलिए अब इसको प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए कोफ्ते कितना सुंदर कलर आया है, आप देख सकते हो। अभी ये थोड़ा गर्म है, ये देखिए। अब कोफ्तों को ठंडा साइड में रखेंगे और चलिए ग्रेवी बना लेते हैं। ग्रेवी के लिए सेम कढ़ाई में मैंने सरसों का तेल लिया है तीन चम्मच। सरसों के तेल में बना रही हूँ। अगर आपको सरसों का तेल नहीं पसंद है तो आप रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हो। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है, इसमें डालेंगे थोड़ा सा हींग। ये देखिए तेज पत्ता है छोटे छोटे दो टो, दो लाल मिर्च, खड़ी लाल मिर्च है, दालचीनी का टुकड़ा, जावित्री थोड़ा सा, एक चक्रफूल, चार पांच काली मिर्च। अब इनको हल्का सा फ्राई कर लेंगे। मीडियम फ्लेम रखिएगा, हाई फ्लेम नहीं करिएगा वरना बहुत जल्दी ये जल जाएगा। ये देखिए इसको हल्का सा फ्राई कर लिया मैंने। अब इसमें यहाँ पे मैंने तीन मीडियम साइज की प्याज को चॉपर में बारीक बारीक चॉप किया है। आप चाहो तो कट भी कर सकते हो बारीक बारीक, या फिर इसको आप पीस भी सकते हो। और दो हरी मिर्च को बारीक कट किया है, एक मिर्च को इस तरह से बीच में से कट कर लिया है। अब प्याज को तेल में डालेंगे। फ्लेम जो है मीडियम ही रखिएगा।
देखिए प्याज और मिर्ची को मैंने इसमें डाला है। अब इसको फ्राई कर लेंगे। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अगर आपके पास अदरक लहसुन का पेस्ट नहीं है तो आप पाँच छः लहसुन की कलियों को और एक इंच अदरक के टुकड़े को कट करके इसमें को कद्दूकस करके या फिर कूट करके या पीस करके, जैसे भी आपको कंफर्टेबल हो आप इसमें मिक्स डाल सकते हो। अब इन सबको पका लेंगे कि हल्का सा प्याज जो है वो गल ब्राउन हो जाए, गल भी जाए। प्याज देखिए रेडी हो चुका है, ब्राउन हो गया है। अब इसमें दो मीडियम साइज के टमाटर को मैंने चॉप किया है बारीक बारीक, ये डालेंगे। साथ में डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर। याद रखिए कि जब भी आप मसाले वगैरह के डाल रहे हो तो सूखे मसाले, तो फ्लेम को लो करके रखिए। आधा चम्मच सौंफ का पाउडर, थोड़ा सा नमक। नमक फिर से ध्यान दीजिएगा क्योंकि कोफ्ते में भी नमक है, तो बहुत ही थोड़ा सा नमक डालेंगे। एक चम्मच धनिया जीरा का पाउडर। अब इनको मिक्स कर लेंगे। बिना पानी डाले दो मिनट के लिए इनको फ्राई करेंगे। डालने के लिए थोड़ा सा मैंने काला नमक डाला है, तो उसी के ध्यान रखते हुए आपकी कोफ्ते में भी नमक है और काला नमक भी डालने वाले हैं। नमक जो है वाइट नमक, सादा नमक, वो बहुत ही कम डालिएगा, ध्यान से डालिएगा। अगर आपको कम लगेगा, अगर कम रहेगा तो ग्रेवी की टाइम फिर से डाल दीजिएगा, लेकिन पहले अगर आप ज़्यादा डाल दोगे तो बाद में आप नमक कम नहीं कर पाओगे। अब इनको फ्राई कर लेंगे दो मिनट के लिए, ऐसे ही भूज लेंगे।
दो मिनट बाद इसमें एक चम्मच बेसन को डालेंगे। इससे ग्रेवी जो है बहुत बढ़िया बन जाएगी। ग्रेवी का रिचनेस जो है वो बढ़ जाता है और थोड़ा सा गाढ़ा भी हो जाता है ग्रेवी। निकला था लौकी का, उसको थोड़ा सा डालेंगे इसमें, बहुत पूरा नहीं डालेंगे, बाकी बाद में डालेंगे। अभी सिर्फ थोड़ा सा डालेंगे जिससे मसाला पक जाए। अब इसको पकने देंगे मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए, क्योंकि बेसन जो कच्चा है इसका कच्चापन भी निकल जाए। और बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे।
चार पाँच मिनट बाद इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा, देखिए कश्मीरी लाल मिर्च है, ये सिर्फ कलर के लिए होता है, तीखा नहीं होता है। और आधा चम्मच सब्जी मसाला।
कश्मीरी लाल मिर्च आप ज़्यादा भी कर सकते हो और अगर आपको और तीखा चाहिए तो आप रेड चिली का पाउडर भी ऐड कर सकते हो। अब इनको मिक्स करेंगे और जो लौकी वाला पानी था हमारा थोड़ा सा, फिर से इसको आधा डाल देंगे और इतना बचा है इसको ग्रेवी में डालेंगे। अब बस इनको मिक्स कर देंगे और फिर से पकने देंगे चार से पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर। ये देखिए, जब तक ऑयल सेपरेट नहीं होता तब तक इसको हम पकने देंगे। तीन चार मिनट में ये ऑयल सेपरेट हो जाएगा। इससे सेपरेट होने लगा है और अच्छे से मसाला भी पक चुका है। अब इसमें ऐड करेंगे, अब इसमें डालूंगी एक चम्मच फ्रेश मलाई है, दूध के ऊपर जो मलाई रहती है, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। अगर आपको डालना है तो आप डालो, अदरवाइज अगर आपको नहीं डालना है तो आप स्किप कर सकते हो। फिर से बोल रही हूँ मैं, ये ऑप्शनल है क्योंकि हम शाही कोफ्ते नहीं बना रहे हैं लौकी के। उसकी रेसिपी मैं नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूंगी। दोस्तों वीडियो को सब्सक्राइब करके रखिए वरना मेरे आगे की वीडियोस आप मिस कर दोगे। मलाई बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको मलाई नहीं डालना है तो आप एक चम्मच फ्रेश क्रीम जो मार्केट में आता है वो डाल सकते हो। पानी पहले तो जो लौकी वाला हमारा थोड़ा सा पानी बचा था इसको डाल देंगे और फिर सादा पानी, जितनी ग्रेवी आपको चाहिए आप उस अकॉर्डिंग पानी डाल सकते हो और इनको मिक्स कर देंगे मसालों के साथ अच्छे से। ये देखिए बहुत डिलीशियस ये कोफ्ते बनते हैं, कोफ्ते की करी।
नहीं नहीं, एक काम करो, आप अपनी अपनी बीवी को बोलो उसको हमेशा करके
और ऊपर से डालेंगे आधा चम्मच गरम मसाला।
फ्रंट बैक की क्लोजअप और थोड़ा दूर का सीन हो।
बहुत ज़्यादा मसालों का भी मैं इसमें यूज़ नहीं कर रही हूँ, नॉर्मल मसाले ही डाल करके आप बहुत ही यम्मी सा लौकी के कोफ्ते की करी रेडी कर सकते हो गाइस। स्टेज पे फ्लेम को हाई कर देंगे। पानी अपने अकॉर्डिंग रखिएगा, जितना ग्रेवी आपको चाहिए, आपको चावल के संग खाना है कि रोटी के संग खाना है तो उस हिसाब से आप इसको पानी रख सकते हो। ये बिल्कुल पूरा आप पे डिपेंड करता है कि आपको ग्रेवी कितनी चाहिए। अब ग्रेवी पकाने के लिए फ्लेम को हाई कर देंगे और इसमें जो कोफ्ते बना के रखे थे लौकी के वो डाल देंगे। अब फ्लेम को हाई करेंगे और ग्रेवी को पकने देंगे। अब ऊपर से डालेंगे इसमें थोड़ा सा धनिया के पत्ते। अब इसमें ये देखिए थोड़ा सा कसूरी मेथी को क्रश किया है मैंने और डाल दिया है। लास्ट में इसको डालेंगे जब देखेंगे कि हमारा ग्रेवी पक चुका है। इससे इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है करी में, तो एक बार तो डालिएगा ज़रूर।
अब रेडी है हमारा सुपर डिलीशियस लौकी के कोफ्ते और उसकी करी। ये देखिए, अब बस फ्लेम को बंद करेंगे और इसको सर्व कर लेते हैं।
ये देखिए रेडी है हमारा सुपर डिलीशियस लौकी के कोफ्ते और उसकी ग्रेवी। कितना डिलीशियस दिख रहा है ये, कितना बढ़िया दिख रहा है, आप देख सकते हो। टेक्सचर देखिए ग्रेवी का कितना बढ़िया आया है। और बीच बीच में जो भी मैंने बताया है, जो भी टिप्स दिया है, उसको ज़रूर ध्यान रखिएगा। I hope आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर रेसिपी अच्छी लगती है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों के संग, अपने रिश्तेदारों के संग शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। ये वीडियो अगर आप और देखना चाहते हो, आगे की वीडियो में मैं लौकी के शाही कोफ्ते की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस करके ऑल का नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए, जिससे मेरे नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा टाइम पे टाइम। चलिए फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और मज़ेदार टेस्टी से रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you so much, bye bye.